नमस्कार, आज हम बनाने वाले हैं शकरपारा। शकरपारा ऐसी मिठाई है जो लंबे समय तक ख़राब नहीं होती है। इसको आप एक बार बनाकर लंबे समय तक खा सकते हैं। यह मिठाई बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे अपने घर पर बहुत ही आसानी से कम समय में बना सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं शकरपारा बनाना। शकरपारा बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कप मैदा लिया है। सबसे पहले हम मैदे में आधा कप देसी घी डालकर मिला लेते हैं। घी को हम मैदे में अच्छे से मिला लेते हैं। हमें Shakar Pare के लिए मोयम अच्छे से लगाना है। इससे शकरपारा जो है वो खस्ता बनेगा और शकरपारा खाने में भी अच्छे लगेंगे। आप देख सकते हैं हमने इस तरह का मोयम लगाया है। मैदे जो हैं वो आपस में लिपट रहे हैं। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाएँगे। हमें बहुत मुलायम डो नहीं बनाना है। डो को हम थोड़ा मीडियम में बना रहे हैं, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और मैदे को गूँथते जाएँगे, जिसे डो गीले न हो। आप देख सकते हैं हमने इस तरह का मैदा गूँथ कर तैयार कर लिया है। ये डो हमारा बन गया है। अब इसे हम ढककर पंद्रह मिनट के लिए रख देते हैं, जिससे मैदे खिलकर सेट हो जाएँ। जब तक मैदा हमारा सेट हो रहा है, तब तक के लिए हम चाशनी को बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमने गैस पर पतीला रख दिया है। अब पतीले में एक कप चीनी डाल देते हैं और इसमें हम एक कप से थोड़े कम पानी डाल देते हैं, यानी कि हमने दो तिहाई कप पानी लिया है। चाशनी के लिए हम सबसे पहले चीनी को गलाएँगे। चीनी को हम बराबर चलाते रहेंगे, जिससे पतीले के तली में जले ना और चीनी जल्दी से घुल जाए। चीनी अच्छे से घुल चुकी है और चाशनी हमारा पक रहा है। चाशनी में हम आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालकर मिला लेते हैं। गैस को हम मीडियम में कर देते हैं। अब चाशनी को हम पकाकर गाढ़ा करेंगे। इसको हमें उतना ही पकाना है जिससे चाशनी में तार बनने लगे, क्योंकि हमें Shakar Pare के लिए एक तार की चाशनी बनानी है। अब चाशनी गाढ़ी हो चुकी है। थोड़ी सी चाशनी इस बाउल में निकाल कर हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं चाशनी में अच्छे से तार बनने लगा है। Shakar Pare के लिए चाशनी हमारा बनकर तैयार है। Shakar Pare के लिए हमें इसी तरह की चाशनी बनाना है ताकि ये ठंडे होने के बाद चाशनी जमने लगे। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब चलते हैं हम मैदे की तरफ, क्योंकि मैदे के हमें पारा बनाना है। मैदा हमारा फूलकर सेट हो चुका है। अब इसमें से हम थोड़े बड़े साइज़ के लोई काट लेते हैं। इतना बड़ा लोई हमें बनाना है। लोई को हम बोर्ड पर रखकर मसल कर चिपटा कर लेते हैं।
अब बेलन से हम इसका पट्टी बेल लेते हैं। हम पारा बना रहे हैं, इसलिए पारे के लिए हम मोटा साइज़ की पट्टी बेलेंगे, जिससे पारा जो है वो तलने के बाद मोटे साइज़ के बने। आप देख सकते हैं हमने इतना मोटा पट्टी बेला है। अब इसको हम चाकू से काट लेते हैं। पहले इसे हम सीधे सीधे लंबे आकार में काट लेते हैं। अब बोर्ड को हम घुमाकर इसे छोटे छोटे पीस में काटेंगे, यानी कि हम इसको मठरी के साइज़ में काट लेते हैं। जितना बड़ा हम मठरी को काटते हैं, उसी तरह हम इसको भी काटेंगे। पारा हमने काट लिया है, अब इसको उठाकर प्लेट में रख देते हैं। इसे हम चाकू की मदद से उठाकर प्लेट में रख देते हैं, जिससे ये आपस में चिपके ना। अब इसी तरह से हम बाकी के मैदे के पारा बना लेते हैं। बेलन को हम चारों तरफ़ से घुमाते हुए पट्टी को बेलेंगे, जिससे पट्टी कहीं से मोटे पतले ना रहें और पारे सभी एक साइज़ में बने। अब इसे भी हम काट कर पारा बना लेते हैं। पारा आप चाहें तो अपने हिसाब से छोटे या बड़े साइज़ में काट सकते हैं। अगर आप और छोटे पीस में पारा को काट रहे हैं तो आपके पारा भी और ज़्यादा मात्रा में बनेंगे, लेकिन इतने बड़े साइज़ में पारा ज़्यादा अच्छे लगते हैं। सभी मैदे को बेल कर हमने पारा बना लिया है। अब पारे को हम तेल में तलेंगे। कढ़ाई में तेल हमने ले लिया है। अब एक पारा हम तेल में डालकर चेक कर लेते हैं। पारे को तलने के लिए हमें इतना ही गर्म तेल चाहिए। गैस को हम धीम कर देते हैं। तेल में हम सभी पारे को डाल देते हैं। एक साथ हम सभी पारे को तेल में डाल देते हैं। इसको हम तेल में फैलाकर डुबो देते हैं। पारे को हम तेल में डालने के बाद तुरंत नहीं पलटेंगे। जब ये तेल के ऊपर आ जाएँगे तब इसे हम चलाते हुए फ्राई करेंगे। अब पारे जो है वो तेल के ऊपर आ गए हैं। अब इसे हम बराबर चलाते हुए फ्राई करेंगे। इसको हमें सुनहरे रंग में फ्राई करना है। आप देख सकते हैं पारे जो है तलने के बाद कितने मोटे मोटे हो गए हैं। इसको हम थोड़ी थोड़ी देर में पलटते रहेंगे। पारे को हम धीमी आंच पर तल रहे हैं। धीमी आंच पर पारा तलने से पारा एकदम खस्ते और कुरकुरे बनेंगे और वो अंदर तक अच्छे से पक भी जाएँगे। ये पारा हमारा सुनहरे रंग में फ्राई हो गए हैं। अब इन्हें हम तेल से बाहर निकाल लेते हैं। अब इसे हम चाशनी में मिलाएँगे। चाशनी में हम सभी पारा को डाल देते हैं और इसे हम चाशनी में मिलाकर अच्छे से कोट कर देते हैं, जिससे पारे जो हैं वो चाशनी में पूरी तरह से लिपट जाएँ। जैसे जैसे हम इसे मिलाते जाएँगे तो चीनी वैसे वैसे पारे में जमती जाएगी।
पारे को हमने चाशनी में कोट कर दिया है। अब सभी Shakar Pare को हम थाली में पलट कर फैला देते हैं, जिससे चाशनी जो है पारे में सूख कर जम जाए और पारे आपस में एक दूसरे से चिपके न रहें। Shakar Pare को हम इसी तरह 10 से 15 मिनट के लिए पंखे हवा में रख देते हैं, जिससे पूरी तरह से सूख जाएँ और ये हाथ से उठाने के बाद चिपचिपे न रहें। अब 15 मिनट बाद आप देख सकते हैं Shakar Para एकदम सूखे हो गए हैं। ये हाथ से उठाने के बाद चाशनी हाथ में नहीं लग रहा है। अब ये पूरी तरह से सूख गए हैं, यानी कि Shakar Para हमारा पूरी तरह से बनकर तैयार है। अब इसको हम प्लेट में निकाल कर आपको दिखाते हैं कि किस तरह का Shakar Para हमारा बना है। पारे में चाशनी पूरी तरह से सूख कर जम गया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया Shakar Para हमारा बना है। ये Shakar Para हमारा पूरी तरह से बनकर खाने के लिए तैयार है। बहुत ही खस्ता और कुरकुरा Shakar Para हमारा बना है। इसे आप एक बार बनाकर किसी डिब्बे में रखकर लंबे समय तक खा सकते हैं। एक Shakar Para तोड़कर हम आपको दिखाते हैं कि अंदर से कैसा और कितना खस्ता बना है। आप देख सकते हैं Shakar Para अंदर तक पूरी तरह से पका हुआ है, एक कच्चे नहीं हैं और एकदम खस्ते और कुरकुरे बने हैं। तो आप भी इस तरीके से बहुत ही आसानी से Shakar Para बना सकते हैं। यह Shakar Para खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं।